हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? मैं Amit Talda, आपका फ्रेंड, फिलोसोफर एंड गाइड। तो काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक पे मैं डिस्कशन करने आया हूं। काफी बच्चे अभी इस फेज से गुजर रहे हैं कि प्रॉपर पढ़ाई उन्होंने अभी स्टार्ट की है फॉर दिसंबर 23 एग्जाम्स और मे बी फॉर जून 24 एग्जाम्स, और वो ये डिसाइड कर चुके होंगे या कर रहे होंगे या शायद कुछ दिनों में करने वाले होंगे कि हम नोट्स बनाए कि नहीं बनाए, सेल्फ नोट्स बनाना चाहिए कि नहीं बनाना चाहिए। काफी कॉम्प्लिकेटेड ये टॉपिक है और काफी अजम्पशंस, काफी मिथ्स हैं इसको लेके, तो इसीलिए मैं वीडियो बना रहा हूं ताकि आप अच्छे से डिटेल में सोच समझ के डिसाइड करो कि whether you should prepare self notes और नॉट। ठीक है, लेट्स स्टार्ट। फटाफट पहले आप वीडियो लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करके बताना कि आपका क्या ओपिनियन है इसको लेके, आप नोट्स बना रहे हो नहीं बना रहे हो, जो बातें मैं आपसे कहूंगा आप उससे एग्री करते हो या आपका क्या ओपिनियन है इसके बारे में। Do share your thoughts on in the comment section and do like the video and subscribe my channel for more such videos. तो फटाफट लेट्स स्टार्ट द डिस्कशन। सबसे पहले होता है कि नोट्स, मुझे लगता है डिपेंड करता है कि आप सेल्फ स्टडी कर रहे हो या वीडियो लेक्चर्स से आप पढ़ाई कर रहे हो। ठीक है, पढ़ाई कैसे कर रहे हो उस पर डिपेंड करता है। अगर आप सेल्फ स्टडी कर रहे हो तो देयर इज नो चॉइस, आपको नोट्स बनाने ही पड़ते हैं क्योंकि आप खुद अपने टीचर होते हो, आपको खुद समझाना होता है अपने आप को, काफी चीजों को आपको सिंप्लीफाई करना होता है जो बिना नोट्स बनाए पॉसिबल नहीं होता है। तो अगर आप सेल्फ स्टडी कर रहे हो तो फर्क ही नहीं पड़ता आप सिंगल मॉड्यूल हो, बोथ मॉड्यूल हो, क्या सिचुएशन है, मुझे लगता है इतना फर्क नहीं पड़ता। नोट्स बहुत ज्यादा जरूरी होता है for a self study student. आए ख्याल में सेल्फ स्टडी स्टूडेंट को सेल्फ नोट्स बनाना ही चाहिए, उसी से उसकी अंडरस्टैंडिंग बिल्ड होती है, वो कॉन्फिडेंस गेन करता है और वो उसको आगे चल के रिवीजन के लिए भी यूज कर सकता है। क्लियर है? तो I am very clear about self study students कि उनको नोट्स बनाने ही चाहिए। It is very helpful in concept clarity, in building concept and in building the interest in the subject also. अगर आप नोट्स ही नहीं बनाओगे और आप सेल्फ स्टडी के बच्चे हो, आपको इंटरेस्ट ही नहीं आएगा सब्जेक्ट में। नोट्स बनाते बनाते कहीं ना कहीं इंटरेस्ट भी डेवलप होता है, ज्यादा टाइम आप स्पेंड करते हो उस सब्जेक्ट के साथ और कहीं ना कहीं कंसेप्ट बिल्डिंग बहुत अच्छी होती है नोट्स के साथ। क्लियर है? और कहीं ना कहीं फिर आपके माइंड में बैठ भी जाता है, आपको याद होना भी स्टार्ट हो जाता है क्योंकि आप लिखते हो, लिखने का बहुत बड़ा पावर होता है। ठीक है, तो वो तो मैं साइड ही कर रहा हूं। सेल्फ स्टडी बच्चों के लिए I don't think it's a choice, it's a very good decision कि आप अपने नोट्स खुद बनाओ।
तो प्रॉब्लम यह है कि जो लेक्चर्स देख रहे हैं उनको क्या करना चाहिए, लेक्चर बायर्स को क्या करना चाहिए, जो भी किसी के भी लेक्चर लेके प्रॉपर टीचर से, टीचर के गाइडेंस में पढ़ रहा है आए ख्याल में, तो उनको मुझे मेरे ख्याल से ओवरऑल देखना पड़ता है। उनका प्रॉब्लम यह है कि ऑलरेडी एक मिनिमम आवर्स की कमिटमेंट उनकी हो चुकी है। अगर आप किसी के वीडियो लेक्चर ले रहे हो, फॉर एग्जाम्पल आपने मेरे वीडियो लेक्चर्स ले लिए, अब अगर वो 180 आवर्स के हैं तो आपका मिनिमम एक टाइम पहले कमिट हो गया। 180 आवर्स तो आपको सिर्फ लेक्चर्स ही देखना है, 180 आवर्स सिर्फ आपको लेक्चर्स देखना है। अब अगर आप उसके साथ साथ नोट्स बनाने की सोचोगे तो काफी ज्यादा लेंदी ये काम हो जाएगा। ठीक है, नोट्स बनाना, एक बात आप मेरे से एग्री करोगे, नोट्स बनाना शुरू करना आसान है, शुरू करना बहुत आसान है, उसको कंटिन्यू रखना मुश्किल है और उसको खत्म करना सबसे ज्यादा मुश्किल होता है। तो अगर आप नोट्स बनाने के ये डायरेक्शन में जा रहे हो, आपको पता होना चाहिए कि कितना टाइम कंज्यूम ये करता है। सोच समझ के डिसीजन लो। मैं बस वीडियो बनाई इसलिए रहा हूं कि काफी लोग ना ऐसे ही किसी को देख दाख के या उनको पहले से उन्होंने पहले बनाए होते हैं जब वो इलेवन ट्वेल्थ में होते हैं या टेंथ स्टैंडर्ड में होते हैं, वो ये अप्रिशिएट करना भूल जाते हैं कि सीएस का सिलेबस काफी ज्यादा वास्ट है। और अगर आप बोथ मॉड्यूल के स्टूडेंट हो और आप सोच रहे हो कि मैं सातों सब्जेक्ट्स का या Old Syllabus के हो तो आठों सब्जेक्ट का मैं खुद के नोट्स भी बनाऊंगा, लेक्चर्स भी देखूंगा, तो इट्स जस्ट नॉट पॉसिबल. आप सोच के देखो, आठों सब्जेक्ट के आप वीडियो लेक्चर भी देखोगे, प्लस आप सेल्फ नोट्स भी बनाओगे, प्लस आपको टेस्ट भी देनी है, प्लस आपको रिवीजन भी करनी है, प्लस आपको थोड़ा बहुत सेल्फ स्टडी भी करनी पड़ेगी साथ साथ में, लेक्चर्स के अलावा भी काफी टाइम स्पेंड करना पड़ता है सब्जेक्ट के साथ। तो इतना सारा आठों सब्जेक्ट के लिए पॉसिबल ही नहीं। तो आप शुरू वही चीज करो जो आप खत्म कर पाओ। तो सिलेक्टेड सब्जेक्ट्स के लिए आप जा सकते हो कि जहां आपको लगता है कि आपको चीजें टफ लग सकती हैं, आपको कोई सब्जेक्ट बहुत ज्यादा टफ लगता है, कॉम्प्लिकेटेड लगता है और आपको लगता है कि यार टीचर के होने के बावजूद हो सकता है आपको सब्जेक्ट टफ जाने वाला है, तो आप उन सब्जेक्ट्स में नोट्स वगैरह बना सकते हो। जो सब्जेक्ट्स आपको पता है कि नहीं यार टीचर अच्छा है, करवा लेगा, खुद वो टीचर नोट्स भी दे रहा है। जैसे मेरे सब्जेक्ट्स के लिए भी मैं बताना चाहूंगा, मैं खुद रिवीजन नोट्स देता हूं, Old Syllabus में तो मैं देता ही हूं, ऑलरेडी दिए हुए हैं, अपडेट होके मैं बार-बार देता हूं अगर उसमें कोई चेंजेस आते हैं तो। और जो नए सिलेबस के बच्चे हैं CS Executive के, उनके भी नोट्स अंडर प्रिपरेशन है और सही समय पे आप तक पहुंच जाएंगे, तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। जो भी लेक्चर बायर्स हैं उनको मेरे ख्याल से टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। मैक्सिमम टीचर्स रिवीजन मटेरियल भी प्रोवाइड करते हैं।
तो जब कोई टीचर से आप पढ़ रहे हो, आपने कंसेप्ट बिल्डिंग कर ली है, साथ साथ में साथ साथ में आपने पढ़ लिया, डाउट सॉल्विंग के साथ भी कंसेप्ट बिल्डिंग कर ली, आपने टेस्ट भी दे दी, प्रैक्टिस भी कर ली है, और आपको वही फैकल्टी रिविजन नोट्स भी दे रहा है, तो मुझे वहाँ नीड ही फील नहीं हो रही। वहाँ जरूरी नहीं है कि आप खुद के नोट्स बनाओ, क्योंकि कितना रिपीटेशन होगा। मेन नोट्स है वो भी आप पढ़ रहे हो, फिर उसमें से कुछ बना रहे हो, पर जो चीज आप बना रहे हो लगभग मिलता जुलता मटेरियल आपको टीचर भी तो दे ही रहा है ना। फायदा क्या होगा? आप फायदा भी देखो, अगर आप इतना लंबा एफर्ट दे रहे हो, इतने दिन तक आप नोट्स बनाओगे, तो उससे कुछ वैल्यू एडिशन भी तो होना चाहिए। मैं कंपेयर कर ही नहीं रहा आपके नोट्स की टीचर के नोट्स कौन से बेटर हैं, ये सब बकवास में आपको टाइम वेस्ट करने की जरूरत नहीं है। आप बनाओगे वो भी अच्छे बनेंगे, टीचर देगा वो भी अच्छे ही बनेंगे, मैं ऐसा नहीं कह रहा हूं, दोनों नोट्स अच्छे होते हैं और बहुत ज्यादा कोई डिफरेंस भी नहीं होता, मैं ये कह रहा हूं। बहुत ज्यादा भी ऐसा कि नहीं जमीन आसमान का फर्क हो जाएगा, उन्नीस बीस का फर्क रह सकता है, but still you can manage. मैं कह रहा हूं जो टाइम आप वो नोट्स खुद बनाने का टाइम जो आप सेव करोगे ना, वो प्रेशियस टाइम आप रिवीजन के लिए यूज कर सकते हो, ऐसा मुझे लगता है। ठीक है, ऐसा मैं अपने पर्सनल ओपिनियंस बता रहा हूं, बाकी आप अपनी सोच के हिसाब से चल सकते हो, मैं अपना बस ओपिनियन दे रहा हूं, मेरा जो एक्सपीरियंस है। ठीक है, तो क्रक्स क्या है? क्रक्स ये है कि अगर आप रिवीजन वाले हो, अपना सेल्फ स्टडी वाले हो, आपको नोट्स बनानी चाहिए, क्योंकि आपको लेक्चर देखने का कुछ ज्यादा हेडेक नहीं है, सब चीजें फ्लेक्सिबल होती हैं आपके लिए। कोई एक टीचर का पूरा इतने सारे आवर्स आपको देखने हैं ऐसा कोई कंपल्शन नहीं है। आप यूट्यूब से अपनी पढ़ाई कर सकते हो, जो टॉपिक्स में नीड है आप वहां लेक्चर्स देख सकते हो, जो चीजें आपसे खुद से हो सकते हैं आप खुद भी कर सकते हो। तो कोई मिनिमम टाइम का कमिटमेंट नहीं होता है, इसीलिए वहां पॉसिबल है और वहां जरूरी है, क्योंकि आपको खुद अपना सहारा बनना होता है। बट लेक्चर्स वालों का मुझे लगता है अगर आपके पास टाइम है तो ही करो, अगर आप उसको कंप्लीट कर पाओगे तो ही करो, क्योंकि काफी बच्चे क्या कर रहे हैं ना, स्टार्ट कर रहे हैं, जोश जोश में देखा देखी में चालू कर देते हैं, पर बाद में उनको रियलाइज हो जाता है कि अरे अपना अपने बस की बात नहीं है, इसमें बहुत ज्यादा टाइम लग रहा है, फिर वो आधे में आप छोड़ भी दोगे फिर वो पूरा टाइम वेस्ट हो जाता है। या आप बना भी लेते हो तो उतना इन डेप्थ अगर आप नहीं बना रहे हो, इन डेप्थ बनने का तो ही तो आगे चल के यूज होगा। हाफ हार्टेड वे में अगर आप कुछ बनाओगे वो एंड टाइम पे यूजफुल नहीं होता है। तो आप बनाओ ऐसा कि जो आखिरी तक आपको यूज आए, फिर आप कोई और नोट्स ना देखो। ठीक है, तो क्लियर है। तो अगर आप बोथ मॉड्यूल के हो और आप ऑलमोस्ट सारे सब्जेक्ट्स लेक्चर से ही करने वाले हो तो please avoid self study notes. ठीक है, अगर आपकी फैकल्टी अच्छे से सब कवर करवा रही है, अगर आपकी फैकल्टी आपको रिवीजन नोट्स भी दे रही है, तो फिर आपको अपना वहाँ टाइम वेस्ट करने की जरूरत नहीं है। जहाँ फैकल्टी अगर अच्छे रिवीजन नोट्स नहीं दे रही है तो आप अपना एफर्ट पुट आउट करो, नहीं तो फैकल्टी के नोट्स आप यूज कर सकते हो, काम अच्छे से चल जाता है। हल्का फुल्का नोटिंग करना है, कुछ सिलेक्टेड टॉपिक के चार्ट्स बनाने हैं, ठीक है, मैं उसकी मनाही नहीं कर रहा हूं, वो आपको करना ही पड़ेगा। टीचर पढ़ाते पढ़ाते जो भी लिखवा रहा है, जो भी सिंप्लीफाई करवा रहा है, अपने लैंग्वेज में लिखवा रहा है, कुछ टॉपिक्स को सिंप्लीफाई करके कुछ चार्ट्स बनवा रहा है, वो तो सब आपको करना ही है। जो फुल अपने नोट्स बनाने की बात होती है ना, हर चीज को अपने लैंग्वेज में लिखना है, हर चीज कवर करनी है, वो मैं उस नोट्स की बात कर रहा हूं। उस नोट्स में बहुत टाइम लगता है, ठीक है। तो अगर आप सिंगल मॉड्यूल के हो और आपके पास सफिशिएंट टाइम है और आपको लगता है कि नहीं मैं टीचर से भी बेटर नोट्स बना लूंगा, तो आप कर सकते हो, ठीक है, तो आप कर सकते हो। तो आपको ये फैक्टर्स कंसिडर करने चाहिए, टाइम अवेलेबिलिटी, टाइम अवेलेबल है कि नहीं, आपका सिंगल मॉड्यूल है कि बोथ मॉड्यूल है, टीचर कौन है, टीचर कितना कवर करवाने वाला है, टीचर क्या क्वालिटी के रिवीजन नोट्स देने वाला है, उनका फीडबैक क्या है नोट्स का, ये सब भी आपको पता करना है। और अगर अच्छा फीडबैक है, टीचर अच्छा है, फीडबैक अच्छा है, नोट्स अच्छे हैं, तो फिर वहां टाइम वेस्ट मत करो, टाइम बचाओ, क्योंकि टाइम बहुत कम होता है। Time is very very precious in CS preparation, ठीक है। तो I hope आपको फैक्टर्स समझ में आ गए होंगे। और प्लीज कुछ चीजें बहुत ओवररेटेड हैं, कुछ लोग कुछ चीजों को बहुत बड़ा बना के आपको दिखाएंगे, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। नोट्स बहुत, मैं कह रहा हूं ना, बहुत पर्सनल चीज है एक्चुअली, लोग बुरा मान जाते हैं, इसलिए मैंने काफी बार नोट्स के बारे में बातचीत नहीं की है। बट काफी बच्चे मुझसे पूछ रहे हैं, मेरे बायर्स मुझसे पूछ रहे हैं कि सर आप जो पढ़ा रहे हो हम उसके सेल्फ नोट्स भी बनाए या ना बनाए। तो मैं अपने लेक्चर बायर्स को भी इस वीडियो के थ्रू बता रहा हूं कि जरूरत नहीं है, आपको पूरा मैं सब कवर करवा के दे रहा हूं, स्टडी मटेरियल पूरा कवर्ड है, आप पूरा कंसेप्ट बिल्डिंग स्टडी मटेरियल जो मेरे नोट्स हैं उससे आप कर सकते हो। और जब एग्जाम की बारी आएगी दो महीने पहले आपको बहुत बढ़िया तरीके से रिवीजन नोट्स भी आपको मिल जाएंगे, जिससे आप प्रॉपरली रिवीजन कर सकते हो। तो आपको extra effort, double effort put करने की जरूरत नहीं है, इंस्टेड आप वो टाइम कहीं ज्यादा अच्छे काम के लिए यूटिलाइज कर सकते हो। आप मल्टीपल टाइम रिविजन के लिए यूज कर सकते हो, या कोई सब्जेक्ट जिसमें आपको ज्यादा टफनेस लग रही है, ज्यादा प्रैक्टिस की नीड है, केस स्टडीज वगैरह, समझ रहे हो, जहां प्रॉब्लमेटिक एरिया है वहां पे आप टाइम इन्वेस्ट करेंगे तो ज्यादा आपका फायदा होगा, ठीक है। I hope the video is useful to you, do drop your comments, ठीक है, जो भी आपको फील होता है, ज्यादा नेगेटिव फील होने की जरूरत नहीं है, मैं बहुत फ्लेक्सिबल पर्सन हूं, ठीक है। तो आपको क्या लगता है आप पॉजिटिवली कमेंट कर सकते हैं, आपका क्या थॉट्स है, आप पर्सनली बना रहे हो, नहीं बना रहे हो, या आप पहले बना चुके हो, आपको क्या लगता है नोट, नोट्स मेकिंग का कितना रोल होता है, for self study student और फॉर लेक्चर बायस और फॉर स्टूडेंट्स इन जनरल, वो भी आप लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। मैं आपके कमेंट जरूर रीड करूंगा, ठीक है। ज्यादा रिप्लाई नहीं करूंगा क्योंकि मैं डिबेट नहीं करना चाहता हूं, but I would like to know your opinion on this. मुझे भी पता चलेगा बच्चे क्या सोच रहे हैं। Thank you so much. Do like the videos and do comment your opinion and do subscribe my channel. अगर आप नए बच्चे हो, सीएस में नए हो, मेरे चैनल पे नए हो, do subscribe my channel for more such videos from time to time. Thank you so much.